हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल लेगरी पारडाइस पर आज हम आप सभी लोगों को लिए तीसरा पार्ट लेकर के आए हैं जो कि हल चैप्टर से हैं हम लोग देशी इलतक की बात कर चुके थे जो कि मिट्टी नहीं पलटता है अब हम मिट्टी पलटने वाले हलो की तरफ आते हैं तो पिछली वीडियो में जैसा कि मैंने आप सभी लोगों बताया था कि देशी इलकिस परकार से काम करता है और क्या क्या काम करता है तो उस बारे में हमने सारी बात कर ले थी आज मिट्टी पलटने वाले हलो के बारे में दे लेते हैं मिर्टी बलटने वाले हलो का पहला का तो चमीन तो तोड़ने का यह होता है वह उनका जो आगे का सीरह होती ही नोक होती है शेर होता उसका फार जोसे बूलते हैं फार के तो तीन भाग होते हैं वो पहले नूमर मिट्टी के अंदर जाते हैं और उसमें भी सबसे पहले जो भाग होता है नोक पॉइंट जिसे बोलते हैं वो सबसे पहले मिट्टी के अंदर जाता है फिर उसके आद में मिट्टी को पलटने का काम करता है तो पहला काम तो हो नई जमीन को तोड़ने मिट्टी को पलटना यवा हरी खाथ बाले फसलों को मिट्टी में पलटना खरपतवारों को नस्ट करने के लिए मिट्टी पलट हलों का प्रियोग किया जाता है अब खर्पतवारों को नश्ट करने के लिए किस प्रकार से किया जाता है जैसे कि हमारे जो गन्ये की फसल होती है उसकी बीच में काफी गैप होता है तो उनके बीच में अगर कोई वीड आ जाता है, खरपतवार आ जाता है, तो वो उसके वीच में उसको चला दिया जाता है, जिससे कि हमारे गन्ने में दो फायदे हो जाते हैं, एक तो खरपतवार नस्ट हो जाते हैं, दूसरा ये भी फायदा हो जाता है, जो गन्ने की जड़ होती, वहाँ पर मिट्टी भ बात करते हैं तो अगर हम मिट्टी पलेट हल से पहले जुताई करते हैं वापर तो मिट्टी पलेट हल से यह फायदा हो जाता है कि जो नीचे की मिट्टी होती वह उपर आ जाती है जिससे कि उसमें जलदारन चमता अधिक हो जाती है और पानी ग्रहन करने की चमता भी बहुत सब्सक्антनीच गर्म कर दिजिए के लिए लिए अया बहुत अज़्ेखत बहुत इंद्र है कि गर्मि होती है तो इससे जिद्दाई की जाती है तो है जमीन खुल जाती है अला की नीचelijk मिट्टी ओती वह ऊपर आ जिस परकार से मैंने धान के लिए बताया हुई उसे परकार से यहां भी काम होता है हम देख लेते हैं मिट्टी पलटने वाले हलो के भागों के बारे में देखते हैं पहले तो इसे दो भागों में बिवक्त किया गया है दो भागों में बाटा गया है पहला हलतल जिसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में गोला था कि आगे बात करेंगे तो इसी वीडियो में उसके बारे में सारी बात करेंगे और दूसरा सायग भाग तो हम सबसे पहले बात कर लेते हैं हलतल के बारे में हलतल जो भाग होता है वो इसमें आपको सभी लोगों के सामने भी स्क्रीन पर आ रहा होगा मिट्टी पलटने वाले हलो का मुख्य भाग मिट्टी काटने का इसका काम होता है हलतल का इसका उसकी बाद में अब हम लोग दे तो जो मॉल्ड बोर्ड होता है ुसके भी कई सारे भाग होते हैं ैसकी स्कृनपर हारा हुगा फार को भी कई 2002 में वित्रेंग विक्त किया गया है अगर हम हम हल तल की बात करते हैं आपकी स्क्रिन पर आ रहा होगा मिट्टी पलटने वाले हलो का मुख्य बाग है इसका काम मिट्टी काटना मिट्टी को भुरबुरा बनाना उसे उपर चड़ाना मतलब कि मिट्टी को पहले काटेगा फिर वो उपर की ओर आती है मिट्टी फिर उसके बाद में वो पलटती है तो भुरभुरी हो जाती है तो यही कार जो सारे कार जो मिट्टी पलटने का पूरा कार करता है वो हलतल कार करता है और अगर कोई हल अच्छा अथवा खराब है इसकी पहचान हम हलतल से ही करेंगे कि वो कितना अच्छा है अथवा कितना ख कार से हम देखेंगे हलतल के भाग के बारे में बात करते हैं जैसे कि अभी हम लोग देख रहे थे कि एक तो इसका भाग हो गया हल्मूल या लोहे का बना हुआ होता बेड़ल का एक टुकड़ा होता इसमें फार दावरोधी और मिट्टी पलट जुड़े हुए होते हैं कि फार के बारे में देखते हैं फार के आरे में हम विश्तर दूरूप से थोड़ा आगे देखेंगे और यह फार काफी अच्छा टॉपिक है इससे लगभग हर साल यह कोशन पूछा जाता है और आप लोग में बता दें कि जो हल चैप्टर है उससे लगभग मैंने पिछले पांच से सालों के पेपर्स देखे थे तो उसमें मैंने देखा था कि हल चैप्टर से लगभग लगभग हर साल बारा से पंदरा नंबर का आता है तो यह बहुत ही ज्यादा इंपॉर्डन चैप्टर होने वाला है और अगर आप पूरी इसकी सिरीज देखते हैं तो एक भी अगला नंबर आता है नोक का जिसे इंग्लेस में पॉइंट कहते हैं यह फार का अगला नुकीला भाग होता है जो सुरुवात में जो सबसे पहले मिट्टी के अंदर खुषता है उसी को हम नोक कहते हैं नोक पॉइंट से आप सभी लोग समझ गया होंगे हलको जोत्तित सम है है कि भूम में सरप्रतम प्रवेश करता है अब हम बात करते हैं पंक की इसमें पंक भी बहुत बड़ा दल गता है हल तल में या फार की धार का बाहर ही को ना होता है अगर पंक इसमें नहीं होगा अगर हल में पंक नहीं होगा तो वह मिट्टी को नहीं पलटेगा ऐसा होगा क्योंकि पंक के द्वारा ही मिट्टी को पलट करके जमीन में आती है अगर हम धार की बात करते है फार की नोक से लेकर पंक तक का भार धार कहलाता है अब धार से आप सभी लोग समझ गया होंगे कि धार इसलिए महतपूर्ण होती है क्योंकि अगर हल में धार नहीं होगी तो हल सहीर से मिट्टी के अंदर नहीं प्रवेश करा पाएगा क्योंकि फिर बैलों पर आगे जो बोजा पड़ेगा वो बहुत ज़्यादा बोजा पड़ेगा इसके कारण धार बहुत ही महतपूर्ण स्थान रखता है आगे बढ़ते हैं तो फार की नोक से लेकर फार के पंक की बाहरी नोक तक जितने दूरी होती है हल उतनी ही चौड कूड काटता है इसे हलका आकार कहा जाता है ये काफी बार पेपरों में पूछा गया है कि हलका आकार किसे कहते हैं अध्वा कोई भी व्यक्त आप से पूछ सकता है कि हलका आकार किसे कहा जाता है तो इसे याद रखने के लिए आप सामानी रूप से बोल सकते हैं पंक के बाहरी नोक से, आप सामान रुप से बोल सकते हैं, फार की नोक से ले करके, फार के पंक की बाहरी नोक तक जितना विभाग होता है, उसे हलका आकार कहा जाता है, कुछ फारों से दाबरोधी की और एक पत्ती लगी होती है, इसे गैलन कहा जाता है, गैलन भी आप से कह यह लोग पूंछ सकते हैं तो इसे भी आफ थोड़ा ध्यान में रखके चले अब हम लोग फार की किस्मों के बारे में हम देख लेते हैं फार का रूप और बनावट के आधार पर इस फार की किसमें तैकी गई हैं जिसमें की पांच प्रकार की किसमें होती है स्लिप फार, सिन फार, स्लिप नोज फार, सीधा फार और छण फार अगर हम स्लिप फार के बारे में सबसे पहले बात करेंगे इस प्रकार के फार, दावरोधी की और ऐक पत्ती लगी होती है। जहांपर यसमें दावरोधी होता है, वहांपर 較 पत्ती लगी होती है। जिसे गैलन कहा जाता है और इसकी बनाबट बहुत ही साधारान तर Holz ईक्षिा, होती है सावासल वावाल अबता है कि बात का बना उधा का बना हुआ होता है जो hörtू है कई बार पेपरों में पूछा गया है इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है एक नमबरत वर दो नमबर में इसको पूँच लेते हैं आगे हम अगर सिन्फार की बात करते हैं तो सिन्फार जो मोर्ड बोर्ड भाग होता है अलका उसके लिए ये मिट्टी काटने का काम करता है और इसकी सबसे अच्छी बात यह होती है कि अगर ये घिस जाता है ये मोर्ड बोर्ड के आगे लगा हुआ होता है और ये आगे से मिट्टी काट करके मोर्ड बोर्ड को दे देता है अगर गिस जाता है तो mode board बदलने की आवश्यक्ता नहीं होती है सीधे sin जो होता है sin far होता है उसको बदल देते हैं इससे mode board के जो बदलने की आवश्यक्ता बिल्कुल नहीं पड़ती है अगर हम देखते हैं अगर हम slip nose far के बारे में थीसरा point जो की दिया हुआ है slip nose far उसके बारे हम देखते हैं तो यह भी बिल्कुल sin far की जैसा ही होता है और इसमें बस इतना सा इतना difference होता है slip और slip nose far में कि इसका जो आगे का भाग होता है इसकी जो नोक होती है इसको बोला गया ना slip nose far तो इसकी जो आगे की नोक होती है अगर वो घिस जाती है तो केबल उसको निकाल करके अलग कर दिया जाता है और जो नोक होती है उसी को slip nose far कहा जाता है यह अदिकतर पंजाब हलों में ऐसा फार होता है यह भी परिक्षा की द्रिश्ट से काफी है तुपूर्ण होता है और इसके बाद में चौते नंबर पर आता है सीधा फार इसमें कोई गैलेन नहीं होती है और या इस बात का बना हुआ होता है अब पांच में नंबर पर जो भाग में बिस्तार होता है मतलब कि उपर का जो भाग होता है वो थोड़ा चाना होता है और इसमें बिस्तार से दावरोधी बनती है इस फार में उपर के भाग में बिस्तार होता है और इस बिस्तार से दावरोधी बनती है से की उपर की ओर थोड़ा बड़ा सा होता है नोक से घिस जाने पर उस्मा उपचार के द्वारा इसकी मरम्मत की जाती है इस प्रकार के जो फार होता है उसको पत्थर तोड़ हलो में प्रियोक किया जाता है अगर ऐसा होता है कि वो घिस जाए अत्वा उसमें किसी प्रकार की को कमी आ जाती है तो उसको उसमा प्रिचार मतलब कि उसको आग में डाल करके फिर उसको सही किया जाता है अब हम देखते हैं कि फार के लिए उप्रिक्तु धात कौन सी है तो धलवा लोहा बहुत ज़्यादा इसकी आवसक्ता होती है दृद्शीतित धलवा लोहा इसपात तथा म्रद केंद्र इसपात के बना जाते हैं फार के चैप्टर नमबर बन को भी मैंने नहीं डिस्क्राइब किया है तो जब हम उसको बताएंगे तो हम इसको पूरी तरीके से लेकर के चलेंगे तो इसको हम उस वाले चैप्टर में हम पूरा पढ़ेंगे कि धलवा लोहा कैसा होता है साधा इस पात कैसा होता है या जो भी जि ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप सभी लोग देखेंगे तो 90 मिनिट्स का होगा अगर आप 90 मिनिट्स इसको देखते हैं तो आप समझ लेजे कि इसको 12 से 15 नंबर आपके कहीं से छूटने वाले नहीं है तो इस प्रकार से एक काफी important chapter होता जाता है और आगे हम दावरोध कि बात करते हैं कोर्स के अंदर यह हलतल का वह वाग होता है जिसे कि हलतल के चार भाग मैंने बताये थे फार मोलबोर्ड और दावरोधी हलमोल तो अब हम दावरोधी के बारे में बात कर रहे हैं यह हलतल का वह वाग होता है जो बिना जुती भूम से रगडगर चल जाता ह रगरता हुआ चलता है दाबरोधी कहलाता है दाबरोधी की तीन स्रेणियों में बाटा गया है पतली दाबरोधी मध्यम दाबरोधी और उंची दाबरोधी जो पतली दाबरोधी होती है वो 10-15 cm तक इसकी उचाई होती है और इसको बैलों से जो हल चलते हैं उनमें प्रयोक किया जाता है और मध्यम अथवा ओशत दाबरोधी की अगर हम बात करें तो इसकी उचाई 15-20 cm होती है या बैलों अथवा ट्रक्टर से चलाए जाले वाले हलो में प्रयोक की जाती है और उची दाबरोधी की बारे में अगर हम देखते हैं तो यह 20 cm से अधिक होती है इस दाबरोधी या भूम पार्शव की उचाई 20 cm से अधिक होती है मतलब कि इसकी उचाई 20 cm होती है इसका प्रयोक केवल ट्रक्टर दोरा चलाए जाने वाले हलो में किया जाता है अब अगर जैसे की पतली दाबरोधी जो होती है उसको केवल वैलो से चलाए जा सकता है जो और से तत्वा मध्यम दाबरोधी होती है उसको केवल बैलो अत्वा ट्रेक्टर दोनों से चलाया जा सकता है और उची दाबरोधी जो होती है उसको केवल ट्रेक्टर से चलाया जा सकता है पतली दाबरोधी की अगर हम उचाईयों के बारे में बात करें इन सभी दाबरोधी की तो पतली दाबरोधी जो होती है वो 10 से 15 सेंटीमीटर उचाई की होती है मध्यम दाबरोधी 15-20 cm उचाईगी होती है और उची दाबरोधी जो कि केवल ट्रक्टर में उच की जाती है वो 20 cm से अधिक उचाईगी होती है पंखा अथवा मिट्टी परट की अगर हम बात करते हैं तो मोल बोर्ड की बात करते हैं जो कि जिसमें मैंने बताया था कि जो शिन फार होता है वो मोल बोर्ड को मिट्टी काट करके देता है मोल बोर्ड आप हम देख लेते हैं मोल बोर्ड क्या भाग होता है हलतल में फार के उपर इस्थित भाग मिट्टी परट कहलाता है साधारनता हमने देख लिया है कि मिट्टी परट क्या होता हलतल में फार के उपर इस्थित जो भाग होता है सुरुआत में सबसे पहले क्या लगता है फार फिर उसके बाद में जो मिट्टी उपर की ओर आती है तो आप समझ लेजिए कि फार वाले भाग को छोड़ करके जहां मिट्टी आ रही है उसके बाद में तो उसको क्या कहेंगे मोल्ड बोर्ड अत्वा पंखा कहेंगे आप देखेंगे अगर अहल को देखेंगे तो एक पंखे जैसी आकरत आपके सामने आ रही होगी तो उसी पंखे को मोल्ड बोर्ड कहा जाता है यह कहां पर लगा होता है अगर आप से कोई पूछे तो यह फार के बाद में लगा हुआ होता है यह शुरुवात में फार्ज होता है मिट्टी को काटता है काटने के बाद में वो मोल्डवोर्ड की तरफ मिट्टी बढ़ा देता है और मोल्डवोर्ड जो होता है वो मिट्टी को वहीं पर गिरा देता है जिससे की मिट्टी भुरुरी हो जाती है काफी महतवपूर्ड पार में हम देखते हैं मूड उखाड मोल्ड बोर्ड दूसरा होता है नौतोड करमाग मोल्ड बोर्ड सामाने मोल्ड बोर्ड काली मिल्टी मोल्ड बोर्ड जो मूख उखाड मोल्ड बोर्ड होता है उसके बारे में अगर हम देखेंगे इसके पंक चौड़े होते हैं और लंबाई के अनपास से चौड़ाई कम होती है मतलब कि इसमें लंबाई ज्यादा होती है इसके पंक में जो लंबाई है वो ज्यादा होती है और चौड़ाई कम होती है इसके उपरी वाले किनारे नीचे के और जुके रहते हैं जिसके कारण मिट्टी उपर पार से चड़ती हुई मिट्टी भुर्बरी हो जाती है इसको उन्हीं केतों में प्रियोग किया जाता है जो पहले से बोए जाते हैं क्योंकि उनमें बहुत कठोर और नई तोड मिट्टी का प्रियोग करने से इनका अधिक खिचाव पड़ता है मतलब कि इनके फार ज्यादा जुके होने के कारण बैलों पर अधिक खिचाव पड़ता है तो अब हम अगले उसकी तरफ नौतोड करमार्ग मोड़ वोड की ओपर देखेंगे सौट ब्रिकर टाइप मोड़ वोड के बारे मैं करम देखेंगे इस प्रकार के मिट्टी पलट उन भूब्यों के लिए अच्छे रहते हैं जिनमें घास अधिक हो अत्वा जो काफी समय से पड़ती हुई हो मतलब कि जिनमें ज्यादा खिचाव पड़ रहा हो बल्यों पर जिन मिट्टियों में जहां पर घास होती है उनमें ज्यादा खिचाव पड़ता है तो उस प्रकार के हलो के लिए यह काफी अच्छा है पंक माना गया है अकरत में इसकी चौडाई कम और लंबाई अधिक होती है और इसके घुमाऊ को धीरे धीरे होता है जिसके कारण मिट्टी पूरी तरह से पलट जाती है और घासपात पूर रूपे नदब जाते है मतलब कि इसमें मुट्टी दूर तक चड़ती है इसके पंक पर और फिर गिरती है जब तक कि जो भी मिट्टी होती है वो सरी घास होती है वो नीचे दब जाती है और नीचे दबने के बाद में वो सड़ जाती है अगर हम अब दो जो इसके सामाने मोड़ बोर्ड और काली मिट्टी मोड़ बचे हुए हैं तो इसको यह वीडियो काफी बड़ा हो रहा है तो हम इसको अगले वीडियो में देखेंगे लेकिन तब तक के लिए मैं आप सभी लोगों को एक पात बता जूँ कि आप लोग अगर एग्री पारडाइस के साथ जुड़े रहते हैं तो आप सभी लोगों के सारे डाउट्स क्लिर किये जाएंगे और आप सभी लो हम इंगा अपिंगर प्रेण यह दो जाएंगे जिसी जाराइस कि कि आप रहा आप सेचे के भाराइस के यह कि वीडियों के बता है तो तो एन आप सो तो आप सब्टाइब लोगों को आप सेचे कि आप सादाए गू है